नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Ritik Bothra और आप देख रहे हैं हमारा अपना चैनल Garima Bothra. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं विश्वविद्यालय और कॉलेज विद्यार्थियों के लिए जो बड़ी अपडेट आ रही है उसके बारे में पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे अपने चैनल Garima Bothra को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन बटन को प्रेस कर दीजिए जिससे सभी प्रकार के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आपके पास पहुंचे सही व सटीक न्यूज़। ये आप देख सकते हैं उच्च शिक्षा पर अभी भी कोरोना का साया। यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि उच्च शिक्षा की परीक्षाओं को लेकर के कॉलेज परीक्षाओं के बारे में जो पूर्व शिक्षा मंत्री है वह विधायक है अभी अजमेर उत्तर से वासुदेव देवनानी जी, उनका क्या कहना है। बोर्ड परीक्षाओं पर भी लगातार दोस्तों उन्होंने सरकार को घेरा था और सरकार को है वो विद्यार्थी हितों में निर्णय लेना पड़ा था। ऐसी उम्मीद हम अब भी रखते हैं कि जो सरकार है वो जल्द से जल्द उच्च शिक्षा के विद्यार्थियों के हित में है वो निर्णय ले। आपको दोस्तों मैं जानकारी बताने से पहले ये बात भी बता दूं, अभी सुबह 9 बजे से दोस्तों टाइम का विशेष रूप से ध्यान रखें, अभी सुबह 9 बजे से हमने #UGC cancel university exams के नाम से दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा है वो ट्रेंड चलाने का है वो मन बनाया हुआ है। तो आप सभी विद्यार्थियों से मैं निवेदन करता हूं कि आप सभी विद्यार्थी है वो इस ट्रेंड में ज़्यादा से ज़्यादा सहयोग प्रदान करें और प्रयास करें कि ट्विटर ट्रेंड को जितना ज़्यादा दोस्तों हम ट्रेंड करवा सके, जितना ज़्यादा ऊपर पूरे भारत में है वो ला सकें, उतना ही हमारे बेनिफिट रहेगा। जो हमारी बात है वो केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय तक, UGC तक, हमारे राज्य के मुख्यमंत्री तक, उच्च शिक्षा विभाग तक पहुंचेगी। और इस ट्रेंड के माध्यम से हमारा ये बताने का प्रयास है कि जल्द से जल्द है वो UGC guidelines जारी करें और गाइडलाइंस इस प्रकार जारी करें कि उनमें विद्यार्थियों के स्वास्थ्य व सुरक्षा को प्राथमिकता देते हुए उनके भविष्य व करियर का है वो पूरा ध्यान रखा जा सके। जो डेल्टा वेरिएंट की दोस्तों बात की जा रही है, ये आप देख सकते हैं दोस्तों 4 राज्यों की क्या हालत है। दिल्ली, यूपी सहित 4 राज्यों में हर दूसरा बच्चा व वयस्क है वो संक्रमित हो चुका है। और तीसरी लहर की बात की जा रही है, कोरोना की दूसरी लहर का पहला सीरो सर्वे, तीसरी लहर में वयस्कों की तरह बच्चों को भी खतरा। आप साफ साफ देख सकते हैं जो बच्चे हैं और वयस्क है उन्हें तीसरी लहर में है वो सबसे ज़्यादा है वो दोस्तों खतरा है। नया डेल्टा वेरिएंट भी आ चुका है, तो इस बात का ध्यान में रखते हुए ही UGC उच्च शिक्षा विभाग को है वो कोई निर्णय लेना चाहिए। जिन कक्षा के विद्यार्थियों को प्रमोट करना संभव हो उन कक्षा के विद्यार्थियों को है वो प्रमोट किया जाना चाहिए और जिन कक्षाओं के विद्यार्थियों की परीक्षाएं इंपॉर्टेंट है डिग्री की वैधानिकता के लिए, उनके लिए आप इस प्रकार की व्यवस्था करें कि उन्हें सेंटरों पर है वो जाना ना पड़े, वो घर बैठे ही ओपन बुक पद्धति से है वो एग्जाम दे सके। जिस प्रकार का सिस्टम मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ सरकार ने अपनाया है उसी प्रकार का सिस्टम है वो भारत के अन्य राज्य के विश्वविद्यालयों को भी अपनाना चाहिए, चाहे वो राजस्थान हो, चाहे वो उत्तर प्रदेश हो, चाहे वो हिमाचल प्रदेश हो, चाहे वो हरियाणा हो या कोई भी अन्य राज्य क्यों ना हो। हम उन सभी राज्य के विद्यार्थियों के साथ खड़े हैं जिनके साथ में इस संक्रमण काल में है वो सरकार और विश्वविद्यालय द्वारा गलत किया जा रहा है। अब देख लेते हैं पूरी अपडेट।
तो ये दोस्तों आप देख सकते हैं, पूर्व शिक्षा मंत्री व विधायक अजमेर उत्तर वासुदेव देवनानी ने कोरोना संक्रमण में लगातार कमी आने के बावजूद उच्च शिक्षा की ओर अभी तक ध्यान नहीं दिए जाने पर तंज कसते हुए कहा है कि उच्च शिक्षा मंत्री अभी भी कोरोना की भेंट चढ़ी, उच्च शिक्षा है वो अभी भी कोरोना की भेंट चढ़ी हुई है। उच्च शिक्षा मंत्री भंवर सिंह भाटी गहरी नींद में है, इसलिए उन्हें उच्च शिक्षा की कोई चिंता नहीं है। यही नहीं, स्कूली शिक्षा राज्य मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा है, उनके मातहत अधिकारी भी खर्राटे मार रहे हैं, लेकिन उन्हें 10वीं और 12वीं के परिणाम तैयार करने की कोई चिंता नहीं है। यानी उन्होंने साफ साफ कहा है कि जब कोरोना के संक्रमण के केसेज जब वो कम आ रहे हैं, फिर भी उच्च शिक्षा की परीक्षाओं को लेकर के है वो अभी तक कोई निर्णय नहीं लिया गया है। विद्यार्थियों के मन में है वो असमंजस की स्थिति लगातार बनी हुई है। आप देख सकते हैं, देवनानी ने गुरुवार को जारी बयान में कहा कि कोरोना संक्रमण समाप्ति की ओर है, संक्रमणों की संख्या में दिनों दिन गिरावट आ रही है। सरकार राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की 10वीं और 12वीं की परीक्षाएं रद्द कर चुकी है, जिससे यह स्थिति तो साफ हो गई है कि ये परीक्षाएं नहीं होगी। इससे विद्यार्थी भी निश्चिंत हो गई हैं। अब बोर्ड को यह तय करना चाहिए कि वह कैसे 10वीं व 12वीं के विद्यार्थियों को प्रोन्नत करेगा। यह बात दोस्तों उन्होंने है वो 10वीं व 12वीं के विद्यार्थियों के लिए की। आगे आप देख सकते हैं, उच्च शिक्षा की स्थिति तो बिल्कुल इसके उलट है। उच्च शिक्षा मंत्री भाटी सहित अधिकारियों ने अभी तक इस बारे में विचार ही नहीं किया है कि क्या परीक्षाएं कराई जाएगी या नहीं कराई जाएगी। यदि परीक्षाएं कराई जाएगी तो कौन कौन सी कक्षाओं और कोर्सेज की कराई जाएगी तथा कब से शुरू होगी। उच्च शिक्षा का अगला शैक्षिक सत्र कब से शुरू होगा, अगले सत्र में कोर्सेज के क्या होगा। उन्होंने साफ साफ ये बात कही है कि जहां बोर्ड के विद्यार्थियों को इस बात की निश्चिंतता मिल चुकी है कि उनकी 10वीं व 12वीं की परीक्षाएं नहीं होगी, वो अब अपने अगले कक्षा की उच्च कक्षाओं की कॉम्पिटिटिव एग्जाम की आराम से तैयारी कर सकते हैं। लेकिन उच्च शिक्षा में हालत है वो बिल्कुल उलट है। अभी तक उच्च शिक्षा मंत्री व अधिकारियों के द्वारा यह निर्णय भी नहीं लिया गया है कि परीक्षाएं कराई जाएगी या नहीं कराई जाएगी, और परीक्षाएं कराई जाएगी तो किन किन कक्षा के विद्यार्थियों की है वो परीक्षाएं कराई जाएगी। जितना ज़्यादा लेट करेंगे उतना ज़्यादा आगे आने वाले शैक्षिक सत्र पर भी इसका नकारात्मक इफेक्ट है वो पड़ने वाला है। आप देख सकते हैं, देवनानी ने कहा कि स्कूली शिक्षा और उच्च शिक्षा विभाग की लापरवाही और अरामतबली नीति के चलते प्रदेश के लाखों विद्यार्थी है वो असमंजस की स्थिति में आ चुके हैं। आगे आप देख सकते हैं कि किस आधार पर बोर्ड द्वारा परिणाम और मार्कशीट जारी की जाएगी तथा किस आधार पर कॉलेजों में प्रवेश मिलेगा। ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट फाइनल ईयर के विद्यार्थियों को इस बात की चिंता भी सता रही है कि यदि विश्वविद्यालयों द्वारा समय पर परीक्षाएं नहीं कराई गई थी तो वो नौकरियों के लिए फार्म भरने में वंचित रह जाएंगे। वैसे भी मौजूदा समय पर प्रदेश में करीब 3 लाख बेरोजगार है। इन सब स्थिति को देखते हुए सरकार को अब उच्च शिक्षा की परीक्षाएं कराने या नहीं कराने पर जल्द से जल्द निर्णय ले लेना चाहिए। तो आप साफ साफ देख सकते हैं, वासुदेव देवनानी जी ने कहा है कि उच्च शिक्षा की परीक्षाओं को लेकर के है वो जल्द से जल्द सरकार द्वारा है वो निर्णय लिया जाना चाहिए। और यह भी मांग हम राजस्थान सरकार और उच्च शिक्षा विभाग से भी कर रहे हैं कि वो जल्द से जल्द है वो इस पर सकारात्मक निर्णय लें, विद्यार्थियों के पक्ष में निर्णय लें। जिन कक्षाओं की परीक्षाएं हैं वो करवानी जरूरी है, ओपन बुक पद्धति से करवाएं, अन्य को आप प्रमोट करें। याद रखें अभी सुबह 9 बजे से ज़्यादा से ज़्यादा आपको #UGC cancel university exams के नाम से है दोस्तों वो ट्रेंड करवाना है। सभी जो लेटर है वो स्मॉल में है, आप इस बात का ध्यान रखें। आप खुद ज़्यादा से ज़्यादा ट्वीट करें, ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों से रीट्वीट करवाएं। मैं अपने ट्विटर अकाउंट का लिंक है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ पर क्लिक करके आप सीधा दोस्तों ट्वीट कर सकते हैं। धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा हो तो अधिक से अधिक शेयर करें।